नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। Chemical reaction and equation chapter जो कि मैंने आपको पढ़ा रखा है, अगर जो आपने उसका वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उससे जा कर के देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से उसमें मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। हालांकि इसके बाद मैं आपको ऑक्सीडेशन और रिएक्शन चैप्टर के भी वीडियोस आएंगे तो वो भी देख लीजिएगा क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिलहाल हम लोग यहाँ पर chemical reaction and equation chapter की MCQ करने वाले हैं। हालांकि इसके बाद में एक और आ, कुछ क्वेश्चंस की MCQ इस चैप्टर से आने वाली है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है, sodium and chlorine are reacted and as a result sodium chloride is formed which is also table called table salt. Okay, what option gives the reactants and the product of the reaction? कह रहा है कि जो रिएक्टेंट्स होंगे वो क्या रहेंगे और प्रोडक्ट्स क्या रहेंगे। तो बोला reactants sodium and table salt, बिल्कुल गलत है। फिर क्या बोल रहे हैं, रिएक्टेंट्स सोडियम प्रोडक्ट क्लोरीन, ये भी गलत है। रिएक्टेंट्स टेबल साल्ट प्रोडक्ट गलत है ये भी। डी है sodium and chlorine are the reactants and products are sodium chloride, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही है। फिर हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। कह रहा है which of the following reactions can be also termed thermal decomposition reaction. तो बेटा डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, इसमें टूट रहा होता है, ठीक है। कोई भी चीज़ें जो होती हैं जब वो टूट रही होती हैं दो या दो से ज़्यादा मॉलिक्यूल्स में, तो क्या कहलाती हैं वो, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो क्या होता है ये decomposition reaction, thermal decomposition reaction जो होता है वो क्या होता है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अगला बोल रहा है the image shows some chemical reactions. जो ये इमेज दिख रही है आपको, इसमें क्या हो रहा है, आपको केमिकल रिएक्शंस दिखाई जा रही हैं। तो इसमें पूछ रहा है कि which option identify the reactants and the product. तो यहाँ पर आप रिएक्टेंट्स क्या होते हैं, ये दोनों जो है, ये दोनों ये रिएक्टेंट्स हैं, और इधर के जो आप देख रहे हैं जो एच सी एल और एच टू ओ है, ये क्या है, प्रोडक्ट है। तो यानी कि हमारे पास रिएक्टेंट्स क्या होंगे, एच सी एल और ओ टू। क्या होगा, H C L and O two. किस ऑप्शन में है, देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में है। ऑप्शन नंबर सी में क्या क्या है, H C L two H O two. तो यही जो आपका रिएक्टेंट्स है और ये दोनों प्रोडक्ट हैं। तो बेटा क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि student perform an experiment to form aluminium chloride from aluminium and chlorine, which one of the following options gives the chemical equation of the reaction. तो बेटा क्या होता है, जब two A L, two A L और सी एल टू मिलते हैं आपस में तो क्या बनाते हैं, ए एल सी एल बनाते हैं। ये आपका इक्वेशन ऑप्शन नंबर बी जो है यही रहेगा आपका इक्वेशन, यही सही ऑप्शन है। क्या हो जाएगा, two A L plus C L two, option number C जो है वो करेक्ट हो जाएगा। Give the ratio in which hydrogen and oxygen are present in the water by volume. तो बेटा वॉल्यूम में कह रहा है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जो होते हैं वाटर में कितने कितने पे होते हैं।
ठीक है, वाटर में कितना होता है, टू होता है हाइड्रोजन और वन होता है ऑक्सीजन, तो यानी हो जाएगा, पहले पूछा हाइड्रोजन तो हाइड्रोजन का पहले नंबर पे टू रेशियो, ऑक्सीजन दूसरे नंबर पे पूछा तो one two race two is to one, क्या नंबर, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, फिर आते हैं सिक्स नंबर पे, a researcher, a researcher adds barium hydroxide to hydrochloric acid. ठीक है, क्या करता है, बेरियम हाइड्रोक्साइड को क्या करता है उसने, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ में रिएक्ट करता है to form a white coloured barium chloride. Okay, barium chloride के पाने के लिए वो क्या करता है, इन दोनों चीज़ों को ऐड करता है। अच्छा, फिर क्या बोल रहा है, which of the following options gives the balance chemical equation of the reaction. कौन सा जो है हमको बैलेंस इक्वेशन दे रहा है। तो पहली बात तो आपको पता होगा कि बेरियम जो, बेरियम आपका, बेरियम जो आपका हाइड्रोक्साइड होता है तो उसका क्या होता है, बी ए ओ एच का होल ट्वाइस होता है। पहली बात ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक, बी ओ एच का होल ट्वाइस होता है। अच्छा बेटा, ऐसे में क्या हो गया कि यहाँ पर देख रहे हैं हाइड्रोजन एक है पहले वाले में, हाइड्रोजन एक है यहाँ पे और दो हाइड्रोजन यहाँ पे है और दो ऑक्सीजन है, तो मतलब यहाँ पर कितने हमको हाइड्रोजन चाहिए होंगे दूसरे साइड में, कितने हाइड्रोजन चाहिए होंगे, वन, फिर इधर में कितने हो गए टू, यानी कि कितने हो गए टोटल थ्री हाइड्रोजन। तो यहाँ पर टू हाइड्रोजन और वन थ्री हाइड्रोजन, बिल्कुल सही हाइड्रोजन का दो। अच्छा ऑक्सीजन का देख लेते हैं बेटा, तो ऑक्सीजन जो है यहाँ पर टू है और यहाँ पर भी टू है, तो ये भी सही है बेटा। अच्छा बी ए कितना है भाई, बेरियम कितना है, तो यहाँ पर बेरियम तुमको एक दिख रहा है, यहाँ पर भी एक दिख रहा है, बिल्कुल सही है। लेकिन बेटा गड़बड़ कहाँ हो रही है, गड़बड़ हो रही है क्लोरीन में। यहाँ पर आप देख रहे हैं क्लोरीन जो है वो टू है, लेकिन यहाँ पर तो सिंगल ही है, तो ऐसे में तो ये बैलेंस है नहीं। सेकंड वाले में देख लेते हैं बेटा, तो क्लोरीन यहाँ पर टू है, फिर इसके बाद में यहाँ पर भी टू है, फिर उसके बाद में बेरियम यहाँ पर जो है सिंगल है तो सिंगल है, ऑक्सीजन जो है टू है तो बिल्कुल टू है, फिर हाइड्रोजन जो है बेटा वो कितना है, तो इधर में एक देख सकते हैं आप, हाइड्रोजन जो है इधर में भी टू है और इधर में भी टू है, टोटल फोर हाइड्रोजन, तो बेटा टू हाइड्रोजन इधर में और टू हाइड्रोजन इधर में, टोटल फोर हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन नंबर टू जो है बी है वो सही हो जाएगा। फिर बेटा देखते हैं question number seven, one of the following processes does not involve in a chemical reaction that is, क्या चीज़ केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता है। Melting of candle wax when heated, तो ये जो हो गया मेल्टिंग, फिर क्या हो गया burning of candle wax when heating, फिर हो गया डाइजेशन, तो डाइजेशन तो होता ही है आपका स्टमक जो है डाइजेशन जो करता है बेटा वो तो केमिकल रिएक्शन से ही होता है। फिर उसके बाद में जो हो गया आपने रिपनिंग ऑफ बनाना, बनाना का जो है सड़ना जो वो भी होता है आपका। लेकिन बेटा मेल्टिंग ऑफ कैंडल वैक्स जो है, मेल्टिंग ऑफ कैंडल वैक्स ये कोई आपका जो है केमिकल रिएक्शन नहीं है, बर्निंग है, बर्निंग वाला है।
फिर देखते हैं a student wrote a chemical equation on of the reaction between carbon monoxide and hydrogen as CO2 plus two H two gives C S through C S three O H. कह रहा है कि how can the reaction be classified. तो यहाँ पर कह रहा है पहला the reaction is example of combination reaction. तो बेटा कॉम्बिनेशन रिएक्शन तो आया ही है। As compound separate into two compound. अरे ये तो गलत बोल दिया आगे, शुरुआत में तो सही बोला इसने कॉम्बिनेशन रिएक्शन है क्योंकि दोनों कंबाइन हो रहे हैं, लेकिन बेटा ये कह रहा है सेपरेट हो जा रहे हैं दो कंपाउंड में, तो ऐसा थोड़ी है, तो एक सिंगल कंपाउंड बनाएगा, बिल्कुल गलत है। फिर क्या बोल रहा है डीकम्पोजिशन, तो ये तो होगा नहीं। फिर बोला the reaction is an example of a combination reaction as two compound react to from to form a single compound, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the chemical formula of magnesium oxide is. तो बेटा क्या होता है M G O, M G O क्या है, M G O, option number देखते हैं। तो इसमें क्या होता है बेटा, दो रिएक्शंस दिखाए जा रहे हैं। पहला रिएक्शन में क्या हो रहा है, कंबाइनिंग, कंबाइन हो रहा है, दो रि-, दो रिएक्टेंट्स मिलकर के एक नया प्रोडक्ट दे रहे हैं, तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन हो गया। सेकंड बेटा क्या है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन, एक, एक सिंगल सब्सटेंस है जिससे कि दो जो आपके एलिमेंट्स बन रहे हैं, दो आपके जो है वो सब्सटेंस बन रहे हैं, इससे क्या कहते हैं बेटा, इसे कहते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो P is the example of combination reaction and Q is the example of decomposition reaction. Option number C जो है वो करेक्ट हो जाएगा। वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much for watching this video. पूरा इससे इसका अगर जो आपको कॉन्सेप्ट जानना है तो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दिए हुए लिंक पर क्लिक करके समझ लें, क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। Thank you so much.